नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के सारे अपडेट्स आपको इस चैनल के माध्यम से दिए जाते हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की एक नई अनियमितता की। कल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जिला आवंटन की लिस्ट है वो जारी हो गई और जारी होते ही विद्यार्थियों ने हंगामा करना शुरू कर दिया। बहुत सारे विद्यार्थी तो कल सुबह से ही वहां पहुंच गए थे, जिनको शिकायत थी कि PNP उनकी बातें नहीं सुन रहा है, मामूली जो सुधार है उनको, उनके लिए विद्यार्थियों को मौका नहीं दिया गया। तो आज सुबह से ही विद्यार्थी PNP पहुंच गए थे, लेकिन अधिकारियों ने उनकी बातें नहीं सुनी और पुलिस कार्रवाई की की धमकी भी दी। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक विद्यार्थी थे जिन्हें मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ और इनका जो गुणांक है टोटल वो है छियासी दशमलव तीस, फिर भी इनका नाम चयनितों की लिस्ट में नहीं है और इन्होंने आवेदन में कोई त्रुटि भी नहीं की है। तो इन इस तरीके के बहुत सारे विद्यार्थी आज PNP पहुंचे थे जिस अपनी अपनी शिकायतों को लेकर के, लेकिन PNP जो है वो इन विद्यार्थियों की शिकायतें दूर नहीं कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में, ये यहाँ पर लिखा हुआ है, ये दो जून की अपडेट है, नीचे लिखा है कि बेस उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा के आवेदन में प्राप्तांक पूर्णांक की गलती करने वाले अभ्यर्थियों ने सोमवार को बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। इन अभ्यर्थियों की मांग है कि हलफनामा लेकर मूल दस्तावेजों के आधार पर काउंसलिंग में शामिल कराया जाए। तो यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थियों के नाम भी लिखे हुए हैं और आपको मालूम होगा कि PNP ने इस बार मामूली सुधार के लिए भी कोई भी मौका विद्यार्थियों को नहीं दिया। केवल मोबाइल संशोधन करने के लिए, मोबाइल नंबर अपडेट करने के लिए दो दिन का मौका विद्यार्थियों को दिया गया था। इसके बाद में अब बात कर लेते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती महाघोटाले की। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में विद्यार्थियों का भले ही चयन हो गया, कोटाफ नीचे चली गई हो, लेकिन ये बात निश्चित है कि इस भर्ती में घोटाला तो हुआ है और इसी को लेकर के विद्यार्थी सड़क पर उतर आए हैं। बहुत सारे विद्यार्थियों ने अलग-अलग जिलों में अलग-अलग अधिकारियों को आज ज्ञापन दिया। युवा मंच तो पहले से ही ज्ञापन देता रहा है और आंदोलन कर रहा था और जांच की मांग कर रहा था। आज प्रतियोगियों का एक नया संगठन न्याय मोर्चा, न्याय मोर्चा ने भी खुल करके ये बात कही है और कई कार्यालयों में, में नोटिस दी है और मांग की है कि जो मुन्ना भाई हैं जिनके नंबर 130 से ज़्यादा है उनकी जांच की जाए। ये देखिए, ये पत्र लिखा है न्याय मोर्चा ने जिलाधिकारी महोदय प्रयागराज को लिखा, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में व्यापक भ्रष्टाचार की जांच कराने व व भर्ती प्रक्रिया को पूरी कराने के संबंध में, यानी कि जांच के बाद ही भर्ती प्रक्रिया पूरी हो। न्याय मोर्चा ने जो पत्र में लिखा है, देखिए नीचे क्या लिखा है कि शिक्षक भर्ती में भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई जारी रहेगी। सुनील मौर्य, दो जून प्रयागराज। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा में व्याप्त भ्रष्टाचार के खिलाफ परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर प्रदर्शन हुआ और प्रदर्शन के दौरान मुख्यमंत्री के नाम संबोधित ज्ञापन एसीएम प्रथम को दिया गया। न्याय मोर्चा उत्तर प्रदेश के संयोजक सुनील मौर्य ने कहा कि इस भर्ती में व्यापक स्तर पर भ्रष्टाचार है और मामला लखनऊ खंडपीठ के साथ साथ उच्चतम न्यायालय में भी लंबित है। तब सरकार इतनी जल्दबाजी क्यों कर रही है? इसे साफ़ स्पष्ट है कि कोविड 19 महामारी के दौरान भर्ती पूरा करके सरकार भ्रष्टाचार वाल, करने वालों को बचा रही है। तो ये विद्यार्थी हैं, इन्होंने ज्ञापन दिया है, देखिए, और इनकी तख्तियों में क्या लिखा है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती नहीं, बल्कि यह भ्रष्टाचार है और लॉकडाउन में काउंसलिंग बंद करो। ये ज्ञापन एसीएम को दिया है विद्यार्थियों ने, ये देखिए अधिकारियों को दिया है। और यहाँ पर इनकी तख्तियों में लिखा हुआ है कि भर्ती नहीं, भ्रष्टाचार है, यूपी में तानाशाही सरकार है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती रद्द करो न्याय मोर्चा। तो न्याय मोर्चा ने सड़क पर आकर के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया है। और कल भी बहुत सारे जिलों में विद्यार्थियों ने ज्ञापन दिया था इस भ्रष्टाचार की जाँच के लिए। अब बात कर लेते हैं शिक्षा मित्रों ने दी सुप्रीम कोर्ट अवमानना की नोटिस। सुप्रीम कोर्ट में शिक्षा मित्रों ने पहले से ही दो केस कर रखे हैं, जिनकी सुनवाई मैंने आप लोगों से बताया था, चार, पाँच या छह तारीख को हो सकती है। वहीं पर शिक्षा मित्रों ने बेसिक शिक्षा परिषद में भी नोटिस दिया है और सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को भेजा है। ये बताया है कि सुप्रीम कोर्ट के का जो आदेश है वो विद्यार्थियों के पक्ष में है और शिक्षा मित्रों की जो सीटें हैं उनको रोक कर ही काउंसलिंग करवाई जाए। और इसी क्रम में आज फिर से रिजवान अंसारी ने सीतापुर की जो सिटी मजिस्ट्रेट हैं उनको एक ज्ञापन दिया है और कहा है कि यह सुप्रीम कोर्ट की अवमानना है, इसकी काउंसलिंग रोकी जाए। ये सब औपचारिकता है, ये सब जो प्रपत्र है ये सुप्रीम कोर्ट में जब बहस होगी चार या पाँच तारीख को, तब वहाँ पर ये साक्ष्य दिखाए जाएँगे कि हमने बेसिक शिक्षा परिषद को भी पत्र भेजा था, सरकार को भी पत्र भेजा था, लखनऊ में भी पत्र भेजा था और फिर भी सरकार ने मनमानी की और इस भर्ती को आगे बढ़ाया। फिलहाल उत्तर प्रदेश में ऐसे ही होता है, जो भी भर्ती होती है उसको कई चरणों से होकर के गुजरना होता है। भर्तियों की परीक्षा होती है, परीक्षाओं के बाद में हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट, और फिर अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो उस भर्ती की जाँच होती है, उसके बाद में भर्ती प्रक्रिया या तो स्थगित होती है या तो पूरी हो पाती है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।